अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही मज़ेदार से 10 मिनट chocolate trifle की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे बनाना बेहद आसान है और झटपट से बन के तैयार हो जाता है। बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता और खाने में बेहद मज़ेदार होता है। इसको आप पार्टीज़ वगैरह में बना के सर्व कर सकते हैं और बर्थडेज़ वगैरह पे भी बना सकते हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा।
अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ साथ ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। इससे आने वाली मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें।
तो चलिए ये रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए हमें चाहिए होगी एक कप व्हिपिंग क्रीम 200 ग्राम्स के बराबर है ये। इसको हम व्हिप्ड कर लेंगे अच्छी तरीके से। और ये मीठी क्रीम है तो इसके अंदर कुछ मीठा ऐड करने की हमें ज़रूरत नहीं है। तो ये जब अच्छे से बीट हो जाएगी, व्हिप्ड हो जाएगी, तब इसके अंदर हम ऐड करेंगे चॉकलेट फज। ये मैं आपको बनाना सिखा चुकी हूँ। तो एक कप के बराबर हम चॉकलेट फज ऐड कर देंगे और बहुत सिंपल है इसे बनाना। बस इक्वल क्वांटिटी में आपने चॉकलेट लेनी है और क्रीम लेनी है, दोनों को मिला के मेल्ट कर लेना है तो ये रेडी हो जाता है। तो जब ये ठंडा हो तब आपने इसको क्रीम में ऐड करना है और इसको मिक्स कर लेना है अच्छी तरीके से। इसको हम चंद सेकंड के लिए बीट करेंगे और इधर मुझे थोड़ा सा फज कम लग रहा है तो मैंने थोड़ा सा और ऐड किया है। डिपेंड करता है आप इसको कितना चॉकलेटी बनाना चाहते हैं तो इस हिसाब से आप ऐड कर सकते हैं। टोटल मैंने इसके अंदर एक कप ही ऐड किया है। तो देखिए इसको मैंने मिक्स कर लिया अच्छी तरीके से और इसकी फ्रॉस्टिंग जो है मुझे थोड़ी सी चाहिए, वो थोड़ी पतली चाहिए, तो इसके अंदर मैं थोड़ा सा दूध ऐड कर रही हूँ। तकरीबन वन फोर्थ कप के बराबर मैंने दूध ऐड किया है। तो थोड़ी सॉफ्ट क्रीम चाहिए थी मुझे, इसलिए मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है। इसको बस मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से तो ये हमारी क्रीम जो है रेडी हो जाएगी। तो देखिए कितनी सॉफ्ट है ये। तो ये देखिए इस तरह से हो जाएगी ये। और इसके बाद इसको असेंबल करने के लिए हमें चाहिए होगी वाइट क्रीम भी। तो इधर चॉकलेट वाली हमने रेडी कर ली है और जो वाइट व्हिपिंग क्रीम थी वो आधा कप लेके मैंने उसको व्हिप्ड कर लिया है। तो ये देखिए इसको मैंने अच्छे से व्हिप्ड कर लिया है। ये भी थोड़ी सॉफ्ट ही होनी चाहिए, ज़्यादा हार्ड नहीं करिएगा। और इसके बाद हम क्या करेंगे, पाइपिंग बैग ले लेंगे और दोनों ये जो क्रीम्स है हमारे पास इसको हमने पाइपिंग बैग में डाल देना है। चॉकलेट वाली भी हम डाल देंगे इस तरह से, जिस तरह से वाइट वाली जो क्रीम है हम इसके अंदर ऐड कर रहे हैं। ये देखिए इस तरह से ऐड कर दिया और और टॉप पे से हम इसको कट कर लेंगे, इसको रख लेंगे साइड पे। और इसको असेंबल करने के लिए हमें चाहिए होगा चॉकलेट टी केक। ये भी मैं आपको बनाना सिखा चुकी हूँ। आप लोग चाहें तो घर में ख़ुद बना लें या फिर आप लोग बाज़ार से भी रेडीमेड ले सकते हैं, उसके साथ भी बना बना सकते हैं। ईजीली मार्केट से मिल जाता है, ये बेकरी से मिल जाता है। ये चॉकलेट पाउंड केक है। तो बस इसके हमने पतले पतले स्लाइसेस कर लेने हैं। और आप लोग चाहें तो ये वाला जो डेज़र्ट है आप लोग ब्राउनी से भी बना सकते हैं, तो उसको भी आप इस तरह से कट करके इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि बहुत क्विक सा डेज़र्ट है, जल्दी बन जाता है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक डिश ले लेंगे, उसके अंदर बेस में हमने ये केक के स्लाइसेस लगा देने हैं।
और ये चॉकलेट केक जो है बहुत ज़्यादा मॉइस्ट है तो इसको मैं सोक नहीं करूँगी, तो सोक करने की इसको ज़रूरत नहीं है। तो देखिए इस तरह से हमने लगा दिया है। छोटे पीसेस भी लगा रही हूँ, जो खाली जगह हैगी उसको आपने फिल कर देना है। उसके बाद चॉकलेट वाली जो फ्रॉस्टिंग थी उससे हम इस तरह से कवर कर लेंगे। पाइपिंग बैग में इसलिए डाला था ताकि इवनली इसके अंदर क्रीम आ जाए। अगर हम स्पून वगैरह से डालेंगे तो फिर वो ऊपर नीचे हो सकती है। तो इस तरह से आपने नाप के डाल देना। तकरीबन एक कप क्रीम मैंने अभी ऐड कर दी है इसके अंदर और इसको मैंने लेवल कर देना है इस तरह से। तो ये देखिए, अच्छा ख्याल रखिएगा क्रीम आपकी थोड़ी सॉफ्ट ही होनी चाहिए, इसे हार्ड नहीं करिएगा, नहीं तो आपको खाने में मज़ा नहीं आएगा। क्योंकि इसे हमें सेट करना होता है कुछ देर के लिए, कुछ घंटे के लिए फ्रिज में रख के सेट करेंगे तो फिर और ज़्यादा हार्ड हो जाती है क्रीम जो होती है व्हिपिंग क्रीम, तो फिर वो खाने में इतना मज़े की नहीं लगती है। तो थोड़ी सी सॉफ्ट रखिएगा क्रीम को। तो जब चॉकलेट की लेयर लगा दी है इसके बाद हम लगा देंगे वाइट क्रीम की लेयर, उसको भी हमने लेवल कर लेना है इस तरह से। बस आपने इसको इवन कर देना है। उसके बाद दोबारा से हम केक के जो स्लाइसेस हैं वो लगा देंगे इसके ऊपर, उसकी लेयर लगा देंगे। और ये बहुत क्विक सा डिज़र्ट है, बस केक आपके पास हो और आप इसको आराम से बहुत जल्दी से बना सकते हैं। दस मिनट से भी कम टाइम लगता है इसको असेंबल करने में, बस आपने इसको असेंबल करना है और इसके बाद फ्रिज में रख देना है, इसको अच्छे से ठंडा करना है, फिर आप इसको सर्व कर सकते हैं। मतलब अचानक से गेस्ट आ रहे हों या आपका कुछ अच्छा सा मीठा खाने का दिल चाह रहा हो तो आप इसको तैयार कर सकते हैं। तो देखिए केक की लेयर लग गई है, उसके बाद दोबारा से हमने चॉकलेट की जो क्रीम थी उसकी एक लेयर लगा देनी है इस तरह से। तो ये देखिए तकरीबन एक कप के बराबर ही क्रीम गई है और डिपेंड करता है कि आपकी डिश जिसमें आप असेंबल कर रहे हैं वो कितनी बड़ी है, उसके हिसाब से ये आप ले सकते हैं क्रीम, कम या ज़्यादा अपनी मर्ज़ी के मुताबिक भी ऐड कर सकते हैं। तो देखिए इसको भी मैं लेबल कर लूँगी इस तरह से, स्मूथ कर लेना है आपने। इसको स्मूथ करने के बाद इसके ऊपर मैं ऐड करूँगी चॉकलेट चिप्स, ये ऑप्शनल है, अगर आप लोगों को पसंद है तो ज़रूर ऐड कीजिएगा, इससे भी बहुत अच्छा सा टेस्ट आ जाता है। और आप लोग चाहें तो इसको हर लेयर में भी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने बस इसको टॉप वाली जो लेयर थी इसके ऊपर ही ऐड करा है। चॉकलेट चिप्स ऐड करने के बाद इसके ऊपर हम ऐड करेंगे वाइट वाली जो क्रीम है उसकी एक लेयर लगा देंगे। ये देखिए इस तरह से, इस तरह से बिल्कुल इवन लेयर आती है और इसको भी हमने स्मूथ कर देना है।
बस आपने इसको स्मूथ करना है अच्छे से। इधर मैं नाइफ़ से कर रही हूँ क्योंकि टॉप की लेयर है, इसलिए टॉप लेयर आप, आपको आसानी होगी नाइफ़ से इसको स्मूथ करने में। तो देखिए इसको मैंने स्मूथ कर दिया। उसको डेकोरेट करने के लिए मैंने जो केक था उसी को थोड़ा सा चूरा कर लिया है और उसी का मैं थोड़ा सा ये क्रम्स जो हैं इसके ऊपर डाल दूँगी। तो बस ये सिंपल सा वे है इसको डेकोरेट करने का, जो कि देखने में बहुत मज़ेदार लगता है। और इसके बाद आप, आपने क्या करना है, इसको रख देना है दो से तीन घंटे के लिए फ्रिज में रख दीजिएगा ताकि अच्छे से ठंडा हो जाए। उसके बाद आपने इसको सर्व करना है। तो देखिए मैं आपको दिखाती हूँ trifle की लेयर्स कितनी खूबसूरत बन के तैयार हुई हैं। और मैंने इधर दो लेयर्स ही लगाई हैं, आप लोग चाहें तो तीन से चार भी लगा सकते हैं, वो भी बहुत प्यारा लगेगा। तो अब इसको मैं रख दूँगी फ्रिज में। तो फ्रिज में मैंने रख के इसको ठंडा कर लिया था दो से तीन घंटे के लिए। आप लोग चाहें तो ओवरनाइट भी रख सकते हैं, उसके बाद आप इसको सर्व कर सकते हैं। तो देखिए इसको हम कट करेंगे, उसके बाद इसका हम पीस निकालेंगे इसी तरह से। और ये बहुत ही सिंपल सा डिज़र्ट है, आप लोग जल्दी से बनाइएगा और इसकी इसकी एक पिक्चर मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो ये देखिए इसका अंदर का लुक माशाल्लाह से बहुत ही मज़ेदार बना था और बनाने में भी बहुत आसान है और खाने में बेहद मज़ेदार है। चॉकलेट तो खैर सभी को पसंद होती है, जो भी चॉकलेट लवर्स हैं वो लोग तो ज़रूर बनाएंगे इस डेज़र्ट को, क्योंकि बहुत सिंपल सा आएगा। और क्रीम हमने सॉफ्ट रखी थी तो ये सॉफ्ट ही रहेगी, हार्ड नहीं होगी, तो खाने में भी आपको बहुत मज़ा आएगा। आई होप आपको ये सिंपल सा डेज़र्ट अच्छा लगा हो। सो व्यूअर्स, अगर आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट ज़रूर किया करें, शेयर भी ज़रूर किया करें अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ। तो मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।